लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत देए इस चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी ने आपको पांच गैरेंटिया दी हैं ये गैरेंटिय जो हमने आपको दी ये हमने किसी बंद कमने में ढूंड के नहीं निका ली हम आपके पास आए आपसे मीटिंग की अलग अलग लोगों से हमने बात की महिलाओं से बात की युवाओं से बात की टे गार्डन्स के जो मजदूर हैं उनसे बात की छोटे और मिडल साइज कमपनी को जो चलाते हैं उनसे बात की और उनसे पूछा भाईया देखिए आप बताईए आसाम के लिए क्या करना चाहिए और इन मीटिंग में आपने हमें बताया CAA के बारे में बताया आपने का देखिए आसाम में हम CAA नहीं चाहते और पिर आपने समझाया आप इसके खिलाफ क्यों हो आपने कहा कि ये जो CAA है ये आसाम पर आक्रमन है ये आसाम को तोड़ने का जलाने का नफरत फैलाने का तरीका है हमें ये नहीं चाहिए ये आपने बोला हमने सुना और हमने अपने मैनिफेस्टों में एक लाइन लिख दी कि चाहे कुछ भी हो आसाम की जनता ने हमें कहा है हमें CAA नहीं चाहिए तो दुनिया की कोई भी ताकत आसाम में CAA को नहीं ला पाईगी खतम पहला वाइदा दूसरा वाइदा हिंदुस्तान में सबसे जादा बेरोजगारी असाम में है पहले नमबर पे असाम के जुवा आगे पीछे आगे पीछे रोजगार ढूनने निकलते हैं मिलता नहीं है केसे मिलेगा कहां से मिलेगा रोजगार आसमान से थोड़ी गिरता है जादू से थोड़ी पैदा होता है नरेंद्र मोधी ने नोट बंदी की आपके जेब में से पैसा छीना छीना चोड़ो चोरी किया उसके बाद GST लागू की 28% टैक्स 5 अलग अलग टैक्स गरीबों पे टैक्स छोटे दुकानदारों पे टैक्स छोटे पानियों पे टैक्स मिडल साइज बिसनेसेज पे टैक्स और अरब पतियों को छूट बाई और बेनों जो रोजगार पैदा करते थे उनको तो नरेंद्र मोधी ने खतम कर दिया जो छोटे वी अपारी थे जो किसान है जो मिडल साइज बिजनस है जो असाम को पहले रोजगार देते थे उनको तो नरेंद्र मोदी ने मार दिया क्यों मारा अपने दो तीन मित्रों की मदद करने के लिए भाई और बेहनों आपके जेब से पैसा निकाला उसको आप नोट बंदी के दीजिए उसको आप GST के दीजिए और फिर लाकों करोर रुपे उन्होंने अपने दो तीन उद्योग पतियों को पकड़ा दिया आपका एरपोर्ट पकड़ा दिया आपके चाय के बगाज गार्डन पकड़ा दिये ओइल फेल्स दे दी जो आपका था वो सब उठा के नरेंद्र मोदी ने सोनेवाल जी ने बहार के लोगों को दे दिया इसलिए हमारी दूसरी गैरंटी हम आसाम के युवाओं को पाँच लाक रोजगार देंगे और असाम के जो अर्द विवस्ता है उसको हम एक बार फिर चालू करके दिखाएंगे हमने ये पूरे देश में कर रखा है 36 गड़ में जाके देखिए 36 गड़ में ऐसे ही हमने वाइदे किये थे एक सबसे बड़ा वाइदा किया था 36 गड़ के चीफ मिनिस्टर बेटे उन्होंने भी कहा हमने 36 गड़ में कहा देखिए क्या चाहतें आप 36 गड़ के हर एक किसान ने हमें कहा राहुल जी बगेल जी किसानों को आप कर्जा माफ कर दीजिए भाईयों और बेहनों चुना हुआ 36 गड़ ने कॉंग्रिस पार्टी को जिताया और मैं आपको बता रहा हूँ मैंने कहा था दस दिन के अंदर होगा और बगेल जी से पूछे चुनाओ जीतते ही मैंने इंको को कह रहा हूँ यह जो गैरंटी हम दे रहे है यह सच है जूटी गैरंटी सुननी है ना जाइए नरेंदर मोदी जी के भाशन सुन लीजिए चौपेस घंटा जूट बॉलेंगे किसी चीज के बारे में जूट सुनना हो किसानों के बारे में रोजगार के बारे में असाम के बारे में बंगॉल के बारे में करनाटक के बारे में तीरी ओन कीजिए नरेंदर मोदी जी ना चेहरा देखिए और जो उनके मुझे निकलता है उसको सुनिये वो जूटी निकलता है और सचा ही नहीं निकलती उसमें से चाहे के बगीचे के जो मजदूर है उनके पास हम गए हमने उनसे पूछा देखिए बताई ये क्या है उन्होंने हमें कहा देखिए BJP ने हमें वाइदा किया था 351 रुपीज का वाइदा किया था कहा था कि मजदूरी के 351 रुपीज देंगे राउल जी जूट बोला हमें धोका दिया हमने कहा क्या चाहते हो आप टी गार्डेंज के मजदूरों ने कहा राहुंजी 365 चाहते है 365 हमें 365 रुपे मिलने चाहिए हमने कहा आपने हुकम किया है आपको 365 रुपे मिलेंगे खतम वो ही सवाल हमने अपनी माताओं बेहनों से पूछा उन्होंने हमें कहा हमारा समान होना चाहिए हमें हर महीने हाउस वाइफ्स को 2000 रुपे मिलने चाहिए महिला समान हमने कहां आँजी मिलेगा और आखरी बात हर घर को 200 यूनिट फ्री में बिज़ ली बाई और बेनो ये गैरंटी है मैं आपको बता रहा हूँ आप मुझे बताई एक बात अगर ये 24 घंटा हिंदुस्तान के दो तीन बड़े उध्योग पतियों को पैसा दे सकते हैं किसी को एरपॉर्ट पकड़ा दिया किसी को टी गार्डन्स पकड़ा दिये किसी को ओल वैज्ट पकड़ा दिये अगर ये सबसे अमीर दो लोगों को पैसा दे सकते हैं तो हम सबसे गरीब को क्यों नहीं दे सकते पैसे की कमी नहीं है ये फराक है हमने नारेगा दिया करोनों लोगों को सो दिन का रोजगार और आज ही आसाम में नारेगा का पैसा आपसे चोरी करते हैं नारेगा का सही पैसा नहीं देते हैं गायब कर देते हैं और फिर दो तिन लोगों का जबाफ करते हैं तो अगर ये सबसे हमेर लोगों का कुपो पैसा दे सकते हैं, तो हम सबसे गरीब लोगों को क्यों नी दे सकते? सिरी जिबात है, और हम करके दिखाएंगे आप लेकना चुनाओ के बाद, हम करके दिखा देंगे. और आप इनसे एक बात पूछिए, इनकों जो बाहर से बड़े नेता आते हैं, चीफ मिनिस्टर से पूछिए, आप बाटने का काम करते हो, आप आग लगाने का काम करते हो, आपने असाम के लिए पिछले पांच साल में क्या किया? एक बात बता दो, आपने असाम को आगे बढ़ाने के लिए, असाम के विकास के लिए, युवाओं को रोजगार देने के लिए, महिलाओं की मदद करने के लिए, छोटे दुकानदारों की मदद करने के लिए, आपने किया किया, ये तो बता दो, 24 गंटा ये आग जलाते हैं हर प्रदेश में जाते हैं आग जलाते हैं और इनका सिर्फ एक लक्ष है जो आपका है वो आपसे छीन कर ये दो-तीन लोगों को पकड़ा दे ये पांच गैरंटी है मैं आपको छटी देता हूँ चटी गैरंटी ये है कि कॉंग्रेस पार्टी की सरकार महाजोत की सरकार असाम को असाम से चलाएगी नागपूर से नहीं दिल्ली से नहीं असाम से चलाएगी और हमारा चीफ मिनिस्टर नागपूर जाके और्डर नहीं लेगा बिल्ली जाकर और्डर नहीं लेगा हमारा चीफ मिनिस्टर असाम की जंता के पास जाकर और्डर लेगा और जो असाम की जंता उसको कहेगी वो हमारा चीफ मिनिस्टर करके दिखाएगा बाईयों और बेनों देखिए आज जो भीड़ाई है इसमें अलग अलग विचारदारा के लोग है इसमें हर जात के लोग है हर धर्म के लोग है यह असाम है देखिए भाई चारे के साथ प्रेम के साथ आप यहां खड़े हो एक डूसरे से लड़ नहीं रहे हो एक डूसरे का आदर कर रहे हो यह है आअसाम यह आपकी संस्कृती है यह आपकी हिस्ट्री है यह आपका इतिहास है BJP RSS के लोग आप पर आपके संस्कृति पर असाम पर आपके भाशा पर आक्रमन कर रहे हैं इस बात को आप समझे हमारे लिए देश में अलग-अलग भाशाएं है अलग-अलग प्रदेश है अलग धर्म है अलग सोच है हमारे लिए ये सब एक साथ मिल कर हिंदुस्तान बनाते हैं ये आपके भाशा को दबाना चाहते हैं आपके हिस्ट्री को रद करना चाहते है और आपको एक दूसरे से लड़ाना चाहते है इनका ये ही लक्ष है पाँच साल में इन्होंने कुछ नहीं किया सिर्फ आग लगाने की कोशिश की और सबसे अच्छी बात मैं आपको बता देता हूँ आसाम की जनता ने इनको बहुत अच्छा सबक सिखाया आसाम की जनता ने इनको कहा कि आप हमें नहीं बाट सकते आप हमारे बीच में नफरत नहीं फिला सकते ये जो आप आकरमन हम पे कर रहे हो हम आपको नहीं करने देंगे और बीजे एपी को बात समझ आ गई कि आसाम को तोड़ा नहीं जा सकता आसाम की भाशा को दबाया नहीं जा सकता आसाम में नफरत नहीं फिलाए जा सकती चुनाओ से पहले आपने सबक सिखा दिया भाईयों और बेहनों इसका नतीजा आपको कुछी दिन में दिखाई दे जाएगा आसाम में माजओत कर चीफ मिनिस्टर आएगा और यह जो हमारी पाँच गैरिंटी है उसका पहला काम इनको पूरा करने का होगा आप दूर दूर से आए आपने मेरी बात सुनी इसके लिए मैं आपको दिल से धन्यवाद करता हूँ और यहां अमारे जो दो कैंडिडेट्स है बर्मन जी आईए आईए और अनोवर हुसेन जी इनको आप भारे बहुमत से जिताईए विदान सवा में पहुचाईए धन्यवाद नमस्का जहिद झाल